हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और चर्चा करेंगे इस वीडियो में day one subscription of Ideaforge. Video शुरू होने से पहले आपको मैं यही कह सकता हूं कि ये जो subscription है ना, ये बहुत चौंकाने वाला है। मतलब आप खुद चौंक जाएंगे कि इतना subscription भी आ सकता है कि on the very first day. तो चलिए वीडियो को बिना किसी तरीके शुरू करते हैं। वैसे तो इस वीडियो के अंदर आपको सब कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगी, ग्रे मार्केट भी हम बात करेंगे कितनी अभी करंटली चल रही है। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। उससे पहले एक छोटा सा आपको काम करना है, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब आप लोग कर लेना। So friends, IdeaForge IdeaForge technology का आज फर्स्ट डे था और ये बात थी कि मार्केट्स को बहुत एक्सपेक्टेशंस थी कंपनी से कि फर्स्ट डे कंपनी का जो IPO आ रहा है उसको अच्छा subscription आना चाहिए। तो क्या कंपनी उस पूरी एक्सपेक्टेशंस पे खड़ी उतरी है नहीं उतरी है, ये हम चर्चा करेंगे। वैसे सबसे पहले ब्रीफ डिटेल समझ लीजिए जिन लोगों को नहीं पता है। आज दोस्तों इशू ओपन हुआ है, ये जो इशू है वो अब ओपन कब तक रहेगा, ट्वेंटी सेवेंथ को और ट्वेंटी नाइन्थ को, क्योंकि ट्वेंटी एट को मार्केट का हॉलीडे है। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा कि आप ट्वेंटी एट को इस IPO के अंदर अप्लाई नहीं कर सकते। Only twenty seven and twenty nine are the dates जिस दिन आपको इस IPO के अंदर अप्लाई करना है। दस रुपये की इसकी फेस वैल्यू है, सिक्स सेवेंटी टू रुपीज़ का प्राइस बैंड है। प्राइस बैंड को लेकर काफ़ी कंफ्यूजन होता है इन्वेस्टर्स के बीच में, तो ये बात ध्यान रखिए कि सिक्स थर्टी एट को देखना ही नहीं है हमको, देखना किसको है, ओनली सिक्स सेवेंटी टू रुपीज़ को। सिक्स सेवेंटी टू रुपीज़ क्योंकि अपर प्राइस बैंड है और अपर प्राइस बैंड पे ही कंपनी ने अपने एंकर इन्वेस्टर्स को शेयर अलॉट किया, तो आपको भी सिक्स सेवेंटी टू की प्राइस पे ही जो स्टॉक है वो मिलने वाला है। कुल मिला के बाईस शेयर आपको मिलेंगे, जिसमें से फाइव सिक्सटी सेवन करोड़ का टोटल इशू होने वाला है। टोटल इशू पूरा फाइव सिक्स सेवन करोड़ का है, उसमें से फ्रेश इशू टू फोर्टी करोड़ और बैलेंस ऑफर फॉर सेल है। अगर आप कंपनी के एम्प्लॉय तो आपके लिए एक अच्छी बात है कि कंपनी ने डिस्काउंट रख रखा है। इसका मतलब क्या है कि अगर आप कंपनी के एम्प्लॉय है तो आपको थर्टी टू रुपीज़ पर शेयर का डिस्काउंट कंपनी जो है वो दे रही है। बीएसई और एनएसई दोनों पर मार्क, दोनों एक्सचेंजेस पे ये स्टॉक लिस्ट होगा। अब बात करते हैं subscription की। subscription से पहले सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि किसको कितना कितना शेयर ऑफर किया गया है। अगर आप क्यूआईबी की कैटेगरी में लगाना चाहते हैं तो क्यूआईबी को सबसे ज़्यादा पोर्शन जो है वो दिया गया है, यानी कुल मिला के fifty four point three nine percent of the issue जो है वो सिर्फ क्यूआईबीज को दिया गया है। One sixty nine point nine two crore के शेयर्स जो है वो बेसिकली क्यूआईबीज के पास आएंगे। उसके बाद जो सेकंड सबसे बड़ी कैटेगरी वो है एच एन आईज की। एच एन आईज को twenty seven point two zero percent of the issue जो है वो बेसिकली दिया गया है, यानी कुल मिला के eighty four point nine six crore की जो शेयर्स है वो बेसिकली यहाँ पर सिर्फ एच एन आईज को मिलेंगे। बिग एच एन आईज को दोस्तों जो शेयर्स मिलने वाले हैं वो फिफ्टी सिक्स पॉइंट सिक्स फोर है, क्योंकि एच एन आईज के अंदर भी दो कैटेगरी आती है, बिग और स्मॉल। बिग वो जिनकी बिड अबाउट टेन लाख है, स्मॉल वो जिनकी बिड बिलो टेन लाख है। सो, इसके अंदर fifty six point six four crore के शेयर्स जो है वो बेसिकली मिले हैं बिग एच एन आईज को, और स्मॉल एच एन आईज को twenty six twenty eight point three two crore के शेयर्स मिले हैं, यानी nine percent of the issue. Retail को दोस्तों मिला है ओनली eighteen point one three percent, यानी काफ़ी कम है। अब क्यों कम है उसका रीज़न सिंपल है, कंपनी लॉस मेकिंग थी, अभी तो प्रॉफिट मेकिंग है, लेकिन पहले क्योंकि लॉस मेकिंग थी और कंपनी को प्रॉफिट्स कंटिन्यू कंटिन्यूसली दिखाना पड़ता है, अदरवाइज कंपनी को लॉस मेकिंग माना जाता है और इसके कारण ही जो टेन परसेंट शेयर है वो बेसिकली अलॉट किए जाते हैं।
तो इसीलिए टेन परसेंट मिल रहे हैं। बाकी अगर कंपनी एक दो साल लेट आती तो आपको यहाँ पर रिटेल को almost thirty five percent of the issue मिल जाता। लेकिन क्या करें, एम्प्लॉय को दोस्तों फिर दिया गया नहीं। सबसे छोटी कैटेगरी आपकी नहीं है, सबसे छोटी कैटेगरी एम्प्लॉय की है। एम्प्लॉय को करीबन पॉइंट टू एट परसेंट यानी ओनली एटी एट लाख के शेयर जो है वो बेसिकली दिए गए। तो ये तो बात हो गई कि किसको कितना कितना मिला है। अब बात करते हैं सब्सक्रिप्शन की, बिकॉज पता होना चाहिए कि कितना कितना पोर्शन मिल रहा है, उस हिसाब से तो सब्सक्रिप्शन निकल के आता है। तो जो फर्स्ट कैटेगरी आती है क्यू आई बीज, क्यू आई बीज ने तो पहले दिन काफ़ी निराश किया है। जी हाँ, क्यू आई बीज ने पहले दिन only zero point zero one time subscribe किया है, यानी कुल मिला के thirty four thousand seven hundred and sixty shares के लिए अप्लाई एप्लीकेशन उनकी आई है, यानी only two point three four crore के जो शेयर्स है वो बेसिकली क्यू आई बीज ने फर्स्ट डे अप्लाई करें। तो क्यू आई बीज फर्स्ट डे ज़्यादा एक्टिव नहीं दिखे, बट क्यू आई बीज से क्या सारा पोर्शन ही एक्टिव नहीं था या फिर बाकी सिर्फ क्यू आई बीज एक्टिव नहीं थे? तो आंसर है सिर्फ आज क्यू आई बीज ही एक्टिव नहीं थे। एच एन आई की कैटेगरी ने five point one four times, जी हाँ, on the first day five point one four time दोस्तों क्यू एच एन आई का जो कैटेगरी है वो फिल हुआ है। 436 करोड़ की पहले ही दिन बिड जो है वो बेसिकली एच एन आई के पास आ गई है, जो अपने आप में फैबुलस है, मैं ये कह सकता हूँ। पहले <clears throat> पहले ही दिन अगर दोस्तों 436 करोड़ की बिड आ रही है, इसका मतलब आप समझ सकते हैं क्या है कंपनी की पेडिग्री। कंपनी की पेडिग्री काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, इसलिए पहले दिन इतना पैसा निकल के आया है। जिसमें से जो बिग एच एन आईज है उनके द्वारा 4.18 टाइम्स पैसा लगाया गया, यानी ऑलमोस्ट 236 करोड़ की जो बिड है वो बेसिकली सिर्फ आज बिग एच एन आईज की तरफ से आ गई। स्मॉल एच एन आईज की तरफ से 7.07 टाइम्स आज पैसा आया है पहले दिन, यानी two hundred and point three six crore, दो सौ पॉइंट तीन छः करोड़ की जो बिड है वो बेसिकली आई है। लेकिन अगर आप परसेंटेज वाइज देखेंगे तो स्मॉल एच एन आईज ने seven times on the first day apply किया है। तो ओवरऑल एच एन आईज की तरफ से तो मैसिव सब्सक्रिप्शन। अब इसके बाद आते हैं रिटेलर्स पे, तो रिटेलर्स थोड़ी पीछे हटने वाले हैं। रिटेलर्स ने पहले ही दिन बारह पॉइंट पाँच चार टाइम, twelve point five four time दोस्तों इस इशू को सब्सक्राइब कर दिया, यानी कुल मिला के 710 करोड़ की बिड पहले ही दिन रिटेल कैटेगरी ने लगाई है। यानी आप समझ सकते हैं कि ऐसा जो सब्सक्रिप्शन है वो आखिरी दिन निकल के आता है, पहले दिन नहीं, लेकिन यहाँ पर पहले ही दिन निकल के आ रहा है। और इसी में अलॉटमेंट कितना मुश्किल लगता है। अगर मैं मल्टीपल एप्लीकेशंस को हटा देता हूँ तो अराउंड 8.72 बैठता है। चलिए इसको 9 ले लेते हैं। तो पहले दिन ऐसा दिख रहा है कि 9 में से एक जने को IPO मिलने वाला है। तो इसके अंदर allotment is going to be very tough, very very tough what I can say, because retail category जिस तरीके से सब्सक्राइब हो रही है पहले दिन, अब मान के चलिए दूसरे तीसरे दिन तो एक कहाँ पहुँच जाएगी। जो कंपनी की एम्प्लॉयज़ है उनके द्वारा भी अप्लाई किया गया है और कुल मिला के 8.48 टाइम। देखो एक सबसे बड़ा पॉइंट क्या कह सकता हूँ मैं कि कंपनी के एम्प्लॉयज़ कितने ज़्यादा उत्साहित दिख रहे हैं। बहुत सारे बहुत सारे पोर्शंस रखे जाते हैं जिसमें एम्प्लॉय को दिया जाता है, बहुत सारे IPO भी मैंने ऐसे देखे, लेकिन उसमें एम्प्लॉयज़ फर्स्ट डे अगर 8 गुना सब्सक्राइब कर रहे हैं, मतलब कंपनी के एम्प्लॉयज़ को ही पता है कि हाँ कंपनी किस पेडिग्री की है। टोटल मिला के 3.70 टाइम दोस्तों फर्स्ट डे के अंदर कंपनी के शेयर्स अप्लाई हुए हैं, यानी three point seven zero times first day ही पैसा निकल कर आ गया। इशू पहले ही दिन फुली सब्सक्राइब हो चुका है, यानी 1157 करोड़ की जो बिड है वो बेसिकली पहले ही दिन आ चुकी है इस पूरे IPO के अंदर। तो एक बहुत ही दमदार subscription निकल कर आया है और बिल्कुल करना कुछ नहीं है, अप्लाई करना है। ये IPO एक ऐसा IPO है, कहना तो नहीं चाहिए लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि अप्लाई करिए आग बंद करके, यहाँ पर पैसा बनने की गारंटी बेसिकली हम कह सकते हैं दिख रही है। रीज़न सिंपल है, कंपनी बढ़िया है। देखिए जो ड्रोन्स को लेकर सरकार की भी नीति है, सरकार भी थोड़ी सी अभी ड्रोन्स के यूटिलाइजेशन के ऊपर फोकस कर रही है और अभी भी खबर निकल के आई थी कि सरकार जो ड्रोन मेकिंग कंपनीज है उनको रिलैक्सेशन भी दे रही है। तो I think एक बहुत बड़ा फैक्टर है ये जो प्ले करता है और I think ऐसी कंपनीज़ को बिल्कुल अपने नज़र में रखना चाहिए। I think ये ऐसी कंपनीज जिसको लॉन्ग टर्म के लिए भी अपने पोर्टफोलियो के अंदर बनाया जा सकता है अगर IPO का अलॉटमेंट मिल भी जाता है तो, राइट। अगर करंट ग्रे मार्केट के ऊपर चर्चा करें, जो पहले दिन ग्रे मार्केट है ना वो खुद भी चौंकाने वाली है। मतलब इस प्रकार की ग्रे मार्केट फर्स्ट डे आप नहीं देखेंगे, मतलब ग्रे मार्केट नहीं देखेंगे। 78.87%, जी हाँ 78.87%। कौन सा ऐसा लास्ट IPO आपको मेन बोर्ड याद आता है जिसके अंदर ग्रे मार्केट 80% तक पहुंच गई थी? शायद तक आपको याद नहीं आएगा because वो मेमोरी हमारी चले गई है क्योंकि इतना टाइम हो गया है। लेकिन after a very very long time हम यही कह सकते हैं, very very in the sense कि हाँ अच्छा IPO नहीं आ रहे थे, बट जो भी IPO आ रहे थे उसमें इतना भी रिटर्न नहीं मिल रहा था, राइट। तो 78.87% का लिस्टिंग एस्टिमेट अभी दिखा रहा है कि इतना लिस्टिंग गेन आपको हो सकता है। तो I think एक बहुत ही मैसिव ग्रे मार्केट है, थोड़ी बहुत नीचे भी हो जाए तो बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन मेरा मानना ये है कि जो subscription निकल के आ रहा है इसे ग्रे मार्केट के अंदर तेज़ी आने की एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रखनी चाहिए रादर देन की गिरावट आए। तो इस वीडियो में तो इतना ही था। पहले दिन का जो सेशन रहा है वो I think बहुत फैबुलस रहा है। कल से एक और नया IPO ओपन होने वाला है, इसका नाम है साइंट, उसके बारे में भी चर्चा कल करेंगे, आज ज़रूर एक डिटेल वीडियो आएगा। तो इस वीडियो में तो इतना ही था। Thank you friends watching this video.